बच्चों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। हर बार की तरह मैं फिर से लेकर आया हूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी के लिए 29 अप्रैल के एग्जाम को टारगेट करके। अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आप सभी के लिए है। आप सभी अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भेजा करो। मैं डेली बेसिस पे आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आता हूं, शॉर्ट टेक के साथ सॉल्व करता हूं। जिन बच्चों को नहीं पता है बता दूं कि नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप दिया हुआ है, लिंक दिया हुआ है, ग्रुप का लिंक मतलब आप ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आप अपने क्वेश्चन भेज सकते हो। एंड मैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो एग्जाम के नजरिए से बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे उनको मैं यहाँ पे सॉल्व कराऊंगा। ठीक है, कल के होमवर्क के साथ स्टार्ट करते हैं। कल का होमवर्क हमने दिया था और दो बच्चों ने सबसे पहले जवाब दिया, पहला आदित्य एंड दूसरा नवनीत ने। बहुत ही बढ़िया बेटा, वेल डन। और इसी तरह से आप सभी जवाब दिया करो। मैं जो पहले बच्चे जवाब देंगे उनको मास्टर का दिल जरूर मिलेगा एंड उनके कमेंट्स भी यहां पे लिए जाएंगे स्क्रीन पे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। जो हमारा होमवर्क था सबसे पहले उसको करते हैं। देखो बेटा, ये जो हमारा पहला होमवर्क था, ये इसको, इस सवाल को ना बहुत सीरियसली मत लेना तुम लोग। क्यों मैं बोल रहा हूं? क्योंकि ये वैसे है नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन, ठीक है, नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन, लेकिन किस, किसी बच्चे ने कौतूहल बस दे दिया था तो उसका मैंने ले लिया था यहाँ पे। देखो सुनो, ऐसे क्वेश्चन को अगर आप स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करोगे ना तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, मतलब आपके लेवल से काफी वो बड़ी चीज है। आपको क्या करना है, अगर ऐसा क्वेश्चन बाई चांस दिख भी जाए तो आपको ऑप्शन से चेक कर लेना है। पढ़ो क्या लिखा हुआ है। एक आयताकार दरी, दरी का क्षेत्रफल 60 वर्ग मीटर है, यदि इसके विकर्ण एवं बड़ी भुजा का योग छोटी भुजा का 5 गुना हो तो दरी की लंबाई होगी। एक ऐसा हमने एक आयत लिया, यानी कि एक रेक्टेंगल लिया, उसका क्षेत्रफल यानी कि एरिया जो है वो 60 मीटर, 60 मीटर स्क्वायर है। आपसे आगे ये कह रहा है कि जो विकर्ण है यानी कि ये डायगोनल हुआ है ना, ये विकर्ण यानी कि डायगोनल हो गया हमारा, है कि नहीं बेटा। ये जो डायगोनल है एंड ये जो बड़ी वाली भुजा है, इन दोनों को अगर मैं समीशन करूं तो छोटी भुजा का 5 गुना होगा। हमने मान लिया छोटी भुजा x, ठीक है। ये जो डायगोनल मान लो d आएगा कुछ और ये y आएगा, मतलब ऐसे ही हमने मान लिया अगर, तो y प्लस डी की वैल्यू होगी x के फाइव एक्स के बराबर। कह रहा है कि छोटी भुजा, भुजा का 5 गुना है। सिंपल सी बात समझो, ये और ये मिला करके इसके 5 गुने के बराबर होना चाहिए। अब ऐसे हम सॉल्व नहीं करेंगे वेरिएबल बना करके, हम लोग ऑप्शन से चेक करेंगे। जैसे आपसे बड़ी भुजा की लंबाई पूछ, पूछी जा रही है, तो अगर मैं बड़ी भुजा को मान लो ऑप्शन से चेक करता हूं 5 मीटर मान लूं, है ना, दरी की लंबाई पूछी जा रही है ना, अगर मैं 5 मीटर मान लिया तो एरिया तो 60 है, तो छोटी भुजा कितनी हो जाएगी बेटा, 60 बटे 5 बराबर 12। क्या कभी यह संभव है कि बड़ी भुजा 5 हो और छोटी भुजा 12 हो?
नहीं है, है ना? अरे भाई ये बड़ी होगी ना, ये तो छोटी है। अच्छा, यानी पहला ऑप्शन हमारा काम नहीं करेगा। दूसरे ऑप्शन के साथ जाएं अगर हम, अगर बड़ी भुजा को हम लोग 12 मान लें, ठीक है, एरिया 60 है तो 60 बटे बारह यानी कि छोटी भुजा हो जाएगी 5, ठीक है, हो सकता है भाई छोटी भुजा 5 हो, तो इज इक्वल टू हमने छोटी भुजा को 5 मान लिया, ठीक है। अब यहां से देखो हमारे पास लंबाई भी है और हमारे पास चौड़ाई भी है। अगर मैं विकर्ण यानी कि डायगोनल निकालना चाहता हूं, ये डायगोनल, तो मैं क्या करूंगा, मुझे पता है बेटा, फॉर्मूला पता है डायगोनल का। डायगोनल का फॉर्मूला क्या होता है, under root L square plus B square, यानी कि लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, ठीक है बेटा। तो मैंने यहां पे कर दिया under root L square plus B square, लंबाई है 12 और ये जो है चौड़ाई है 5, तो 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर तो बराबर अंडर रूट एक सौ चौवालीस प्लस पच्चीस, तो इज इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट 169, जिसकी की वैल्यू हो जाएगी 13। यानी अगर लंबाई 12 है और चौड़ाई 5 है तो जो डायगोनल निकल के आएगा वो आएगा 13, 13, है ना। तो हमने यहां पे 13 रख दिया बड़े प्यार से। अब देखो बेटा ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर 13 में रख दिया तो अपना आंसर हम चेक करें कि क्या जो डायगोनल है, जो बड़ी भुजा है, वो इसका 5 गुना है। देखते हैं बेटा, 13 और 12 मिलाया तो 13 प्लस 12 मिला करके 25 हो गया, और ये जो 25 है ये 5 का 5 गुना है कि नहीं है, बोलना बेटा, क्या ये 5 का 5 गुना है? हाँ जी बिल्कुल, आसान सी बात है, ये 5 का 5 टाइम्स ही तो है 25, है ना, यानी कि बी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। अब ऐसे क्वेश्चन को बड़ा सीरियसली मत लेना बेटा, मैंने ऐसे बता दिया आपको, बट ऐसे क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। बाकी जो काम के क्वेश्चन है, होमवर्क नंबर 2 जो मैंने आपको दिया था वो ये रहा। The perimeter of a rectangle is 280 meters. If the ratio between its length and breadth is four is to three, find the area of the rectangle. देखो जिसका नवनीत एंड दीप्ति ने आंसर दिया था, कह रहा है कि रेक्टेंगल का पेरीमीटर है 280, है ना, और ratio between its length and breadth is four is to three. मतलब आपसे ये कह रहा है कि अगर लेंथ को मैं 4x कहूं तो इसकी चौड़ाई यानी कि ब्रेड्थ होगी 3x। अगर मैं लंबाई 4x कह दूं तो चौड़ाई हो जाएगी 3x, क्योंकि रेशियो दे रखा है फोर इज टू थ्री का, है ना। इसका अगर मैं पेरीमीटर निकालूं तो परिमाप बराबर मैं जानता हूं बेटा कि 2 गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, ये परिमाप होता है, ठीक है। तो 2 गुणे लंबाई कितनी 4x है, चौड़ाई कितनी 3x है, तो 4x and plus 3x ये दोनों मिलकर के हो जाएंगे 2 गुणे चार तीन सात एक्स हुआ, तो 2 गुणे सात एक्स यानी कि सात दूना चौदह एक्स।
तो परिमाप होना चाहिए 14x, और जिसकी वैल्यू दी हुई है 280 मीटर। भाई यही तो परिमाप है 14x, एंड 14x की वैल्यू दे रखी है 280 मीटर। तो सिंपल है बेटा, 14x is equal to 280 आप कर दो, 14 से काट दिया, 14 दूना 28, 20 x की वैल्यू आ गई 20, मास्टर x की वैल्यू आ गई। अच्छा, एरिया ऑफ द रेक्टेंगल निकालना है बेटा। अच्छा सुनो मेरी बात, x की जब वैल्यू आ गई हमारे पास तो 4x का मतलब 4 गुणे x की वैल्यू है 20, तो 4 गुणे 20 बराबर 80 हो गया। X की वैल्यू हमारे पास 20 आई है तो ये 3x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 3 इंटू ट्वेंटी बराबर 60 हो जाएगा। यानी हमारे पास लंबाई आ गई और हमारे पास चौड़ाई आ गई, लंबाई 80 चौड़ाई 60 है ना। तो अगर मैं एरिया निकालना चाहता हूं, इसका area, area of the rectangle, can I find the, can I calculate the area बेटा? बिल्कुल, एरिया बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई है 80 और चौड़ाई है 60, तो आठ छह का अड़तालीस, यानी कि 4800 मीटर स्क्वायर। यही हमारा प्यारा सा आंसर हो गया। बोलो बेटा, बात समझ में आई? आसान सा क्वेश्चन है यार। देखो अपने पास रेशियो दिया हुआ है, तो इसका और इसका रेशियो दिया हुआ है four x is to three x, यानी फोर इज टू थ्री का रेशियो दिया हुआ है। तो हमने लंबाई को फोर एक्स मान लिया और चौड़ाई को हमने मान लिया थ्री एक्स। फोर एक्स और थ्री एक्स ये हमने लंबाई चौड़ाई मान लिया। उसके बाद हमने क्या किया, ये परिमाप का फॉर्मूला लगाया और स्टेप बाय स्टेप हमने परिमाप निकाल लिया, पेरीमीटर निकाल लिया, जो कि आया फोर्टीन एक्स और उसकी वैल्यू दे रखी थी 280। हमने दोनों को बराबर कर दिया, परिमाप fourteen x is equal to 280 बराबर किया बेटा, एंड बराबर करने पे हमारा ये जो आंसर आ रहा है वो कितना आ रहा है, 4800 स्क्वायर मीटर स्क्वायर जो एरिया है वो आ रहा है। चलो अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं। अच्छा एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन ना प्रिंस ने पूछा था, लेकिन उससे पहले ये वाला क्वेश्चन देख लो। चलो लेकिन उससे पहले ये भी बता देता हूं कि हमारा अर्जुन बैच चल रहा है नवोदय विद्यालय की तैयारी के लिए। तो अगर आप पहली बार इस प्लेटफॉर्म पे आए हो तो जरूर से अर्जुन बैच ज्वाइन करो, द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे आप बेहतरीन प्रिपरेशन, अपनी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो नवोदय विद्यालय के लिए एंड sainik school के लिए। नवोदय विद्यालय इस साल की तैयारी कर रहे हो तो अर्जुन बैच है हमारा, अगले साल की तैयारी करो तो नवोदय अल्फा बैच है हमारा। इसमें आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप आपको मिलेगा, एक्सरसाइज मटेरियल्स मिलेंगे, ये सारी चीजें आपको फैसिलिटीज इसमें दिए जाएंगी। चैप्टर वाइज टेस्ट होगा जैसे ही चैप्टर खत्म होता है, तो ये सारी फैसिलिटीज सारे बैचेस में है। इसके बाद हमारा सैनिक अल्फा बैच है जो कि sainik school की तैयारी करवाता है। नवोदय के लिए कुछ एड ऑन्स हैं जैसे मॉक टेस्ट, 50 मॉडल पेपर की सीरीज, ये सारी चीजें हैं। आते हैं क्वेश्चन पे, तो गौरव का क्वेश्चन ये देखो पहला, मतलब गौरव का क्वेश्चन पहला क्या क्वेश्चन देखो, एक ग्राम पंचायत कार्यालय 60 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार पार्क के चारों ओर 2 मीटर चौड़ा मार्ग बनाना चाहता है। यदि प्रति वर्ग मीटर मार्ग बनाने की लागत 120 है तो इसमें शामिल कुल लागत ज्ञात कीजिए। देखो आसान सी बात है बेटा, एक वर्गाकार पार्क है इस तरीके से, है ना, इसके चारों ओर एक रास्ता हम बनाना चाहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके चारों ओर अगर मैं एक रास्ता बनाना चाहता हूं तो बेटा मुझे क्या करना होगा, ध्यान से सुनना। अच्छा ये थोड़ा बढ़ा देता हूं मैं, ठीक है। इसके चारों ओर मैं एक रास्ता बनाना चाहता हूं कुछ इस तरीके से, इसके चारों ओर ये पार्क है बीचों बीच और ये रास्ता है दो मीटर चौड़ा। मतलब मेरी बात सुनना, साठ मीटर भुजा वाला पार्क है बेटा, तो पार्क की भुजा तो 60 मीटर है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये 60 मीटर है, ठीक है, पार्क की साइड है 60 मीटर और जो रास्ता है वो दो मीटर चौड़ा है, तो भाई दो मीटर ये इधर बढ़ गया और ये दो मीटर इधर बढ़ गया, यानी कि दो और दो मिलकर के चार हो गए, तो ये पूरी लंबाई कितनी होगी, साठ तो भाई बीच का था, दो इधर प्लस दो इधर चार हो गए, तो यानी कि ये 64 मीटर टोटल लंबाई हो गई इसकी। मतलब बाहर से अगर मैं देखूं तो ये दिखेगा 64 मीटर और अंदर से ये दिखेगा 60 मीटर, ठीक है। मुझे इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है, इस रास्ते का बेटा एरिया निकालना है। तो एक काम करते हैं ना बेटा, एक काम करते हैं कि बड़े वाले एरिया में से अगर मैं ये छोटा वाला एरिया घटा दूं तो मुझे सिर्फ ये पट्टी का क्षेत्रफल, ये रास्ते का क्षेत्रफल, ये मार्ग का क्षेत्रफल मिल जाएगा। ये बड़े वाले एरिया में से मुझे ये छोटा वाला एरिया घटा देना है, ठीक है। तो बड़ा वाला एरिया क्या होगा बोलो बेटा, जो बड़ा एरिया आएगा वो कितना आएगा, 64 मीटर है तो 64 मीटर का स्क्वायर, ये बड़ा एरिया, सिक्सटी छह चौका चौबीस और चार चौका सोलह, तो ये कितना हुआ बेटा, छह चौका चौबीस दो सौ चालीस और चार चौका सोलह दो सौ छप्पन, पच्चीस हो गया, और छह छह छत्तीस तीन सौ साठ और चार छह का चौबीस, तीन सौ चौरासी और प्लस पच्चीस, थ्री थ्री तीन सौ चौरासी और ये पच्चीस, यानी कि नौ जीरो चार जीरो नौ, फोर जीरो चार हजार छियानवे आ गया, ठीक है। तो बड़ा एरिया हमने चौसठ का स्क्वायर कर दिया, चार हजार छियानवे आ गया। छोटा वाला एरिया, स्मॉलर एरिया, मतलब ये अंदर पार्क का एरिया ये जो है, तो स्मॉलर एरिया कितना हो गया बेटा, स्मॉलर जो एरिया छोटा वाला है वो 60 का स्क्वायर यानी कि 3600 हो गया, ठीक है। बड़ा एरिया चार हजार छियानवे और छोटा एरिया 3600। अगर मैं रास्ते का क्षेत्रफल कहूं तो बड़े एरिया में से छोटा वाला एरिया मुझे घटाना है, तो इसमें से ये वाला माइनस कर दो तो सिक्स हो जाएगा, नाइन हो जाएगा और यहां पे चार सौ छियानवे। चार सौ छियानवे क्या हो गया बेटा, रास्ते का क्षेत्रफल हो गया, यानी कि area of path, area of path यानी कि रास्ते का क्षेत्रफल हो गया चार सौ छियानवे, ठीक है। आपसे कह रहा है कि मार्ग बनाने की लागत 120 रुपया है। अच्छा, एक वर्ग मीटर का खर्चा कितना है 120, तो इतना टोटल खर्चा कितना हो जाएगा बेटा, टोटल खर्च बताओ, टोटल खर्च कितना हो जाएगा? चार सौ छियानवे वर्ग मीटर है, इसमें 120 का मल्टीप्लाई कर दो, जो आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। और ये आंसर आप सभी कमेंट में लिखोगे, ठीक है। देख लेना यहाँ पे शायद अगर गुणा करने में गलती हो तो इसको आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखोगे कि कितना इसका आंसर आ रहा है, ठीक है। मतलब कॉन्सेप्ट समझ में आया ना। एक वर्ग है बीच में, उसके चारों तरफ जो है हम लोग क्या कर रहे हैं, रास्ता बना रहे हैं, दो मीटर चौड़ा। तो भाई दो मीटर इधर गया, दो मीटर इधर, तो साठ और दो प्लस दो चार, साठ चार चौसठ, सिक्सटी फोर हो गया। बड़े वाले का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और माइनस कर देंगे ये छोटे वाले का क्षेत्रफल, ठीक है। तो बड़ा क्षेत्रफल माइनस छोटा क्षेत्रफल, तो हमें रास्ते का एरिया, रास्ते का क्षेत्रफल जो है वो मिल जाएगा। और वही जो रास्ते का क्षेत्रफल मिलेगा उसका हमें इसमें मल्टीप्लिकेशन कर देना है, तो हमारा सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल देखो। हाँ, ये प्रिंस का जो सवाल है ना, बहुत ही तगड़ा, बहुत बढ़िया सवाल है बेटा। इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि इतने मीटर लंबे एवं 5.25 मीटर चौड़े एक आयताकार आंगन में समान माप की वर्गाकार टाइल बिछाई जानी है, ऐसे न्यूनतम टाइलों की संख्या होगी, ऐसे न्यूनतम टाइलों की संख्या होगी। अब यहां पे देखो, इसमें प्रिंस ने पूछा है इस सवाल में हमें एलसीएम ही क्यों निकालना पड़ता है। बेटा एलसीएम नहीं, इसमें एचसीएफ निकालना पड़ता है हमें। मैं बताता हूं क्यों। सवाल, मेन सवाल ये नहीं है कि इसको सॉल्व करना है हमें, मेन जो सवाल है वो ये है कि इसमें एचसीएफ क्यों निकालना पड़ता है। एचसीएफ निकालना पड़ता है लेकिन क्यों, समझो बात मेरी ध्यान से समझना। जैसे मान लो ये मैंने एक स्क्वायर, एक मैंने हॉल बना दिया, ठीक है, आंगन मैंने बना दिया जिसकी लंबाई है तीन दशमलव सात आठ मीटर, अगर मैं इसको सेंटीमीटर में बदल दूं तो 378 सेंटीमीटर और चौड़ाई 525 सेंटीमीटर, ठीक है। तो 378 ये हो गया 525 सेंटीमीटर, ये लंबाई हो गई और ये चौड़ाई हो गई। बेटा मेरी बात सुनो, ये लंबाई हो गई और ये चौड़ाई हो गई, ठीक है। अब अगर मेरे को इसमें इसमें टाइल्स लगानी है तो अगर कम से कम टाइल्स लगानी है, यानी कि टाइल का साइज जब बड़ा से बड़ा होगा तभी तो कम से कम टाइल लगेगी, है कि नहीं। और मुझे वर्गाकार टाइल लगानी है, अगर मैं मान लो छोटी छोटी टाइल्स लगाता हूं तो टाइल का साइज कम हो जाएगा, है ना, छोटी छोटी टाइल्स लगाता हूं तो, और टाइल्स का साइज कम होगा और ढेर सारी टाइल्स लगेंगी। अगर मुझे कम से कम टाइल्स लगानी है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा बड़ी टाइल को फिट करना पड़ेगा। और हमें पता है बेटा कि जब भी ज्यादा से ज्यादा कोई चीज निकालते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, एचसीएफ निकालते हैं। एचसीएफ का मतलब ही क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यानी हमें ऐसी टाइल्स लगानी है, यानी सम, समझो बात को, हमें ऐसी टाइल चाहिए जिसका जो साइड हो वो मैक्सिमम हो और जो इन दोनों को डिवाइड करता हो। क्योंकि स्क्वायर है ना, तो ज्यादा से ज्यादा बड़ी टाइल्स हमको लगानी है और बड़ी टाइल के लिए हम लोग क्या करेंगे, एचसीएफ निकालते हैं, ठीक है।
तो देखो 378 और 525 का जरा एचसीएफ निकालते हैं बेटा। एक दूसरा पेज में लेता हूं 378 और 525 का, तो थ्री थ्री सेवेंटी एट और 525 का ये एक अन्य हो गया 378, पंद्रह में से आठ जा सात, ग्यारह में से सात जा चार और यहाँ पे एक बचा। एक सौ सैंतालीस का 378 में भाग दिया तो चौदह दूना अट्ठाईस और सात दूना चौदह, यानी कि दो सौ चौरानवे, आठ में से चार जा चार हो गया, सत्रह में से आठ में से चार जा चार हो गया, ये सत्रह में से नौ जा नौ आठ सत्रह चौरासी हो गया, वन फोर्टी सेवन, चौरासी एक अन्य ये चौरासी हो गया, ये तीन हो गया, चौदह में से आठ जा छः तिरसठ, चौरासी को मैंने भाग दिया तो तिरसठ एक अन्य तिरसठ और इक्कीस यहाँ पे हो गया सिक्सटी थ्री, इक्कीस तिहाई तिरसठ, ये खत्म हो जा रहा है। यानी लास्ट में हमारा जो एचसीएफ आ रहा है वो आ रहा है 21, this is the HCF. ठीक है, ये हमारा एचसीएफ आ रहा है। कहने का मतलब ये है कि बड़ी से बड़ी टाइल्स होगी 21 सेंटीमीटर, आ, क्या 21 सेंटीमीटर भुजा वाली, 21 सेंटीमीटर साइड वाली बड़ी से बड़ी टाइल होगी जिसको हमें इसमें फिट करना है। यानी जो टाइल हम फिट करने जा रहे हैं ना बेटा इसमें, उसकी साइड होगी 21 सेंटीमीटर। जैसे ऐसे टाइल आप फिट करोगे तो एक, एक टाइल का जो माप होगा वो होगा 21 सेंटीमीटर गुणे 21 सेंटीमीटर का एक टाइल का माप। अब जरा सोचो कि ये बड़ा एरिया है और हमें उसमें छोटी छोटी टाइल्स लगानी थी, तो याद करो हमने बताया था कि टाइलों की संख्या निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बड़े एरिया में छोटे एरिया का भाग दे देते हैं, यही करते हैं। ठीक है, तो टाइलों की संख्या यानी कि नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए, नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बड़ा एरिया, बड़ा एरिया और बटे छोटा एरिया कर देते हैं, बटे छोटा एरिया कर देते हैं। तो बड़ा एरिया कितना बेटा, 378 गुणे 525, ठीक है, तो बड़ा एरिया 378 इंटू 525 और छोटा एरिया कितना, छोटा एरिया ये 21 सेंटीमीटर लंबाई और चौड़ाई का टाइल है ना, तो छोटा एरिया हो जाएगा, टाइल की एरिया जो हो जाएगी वो छोटे एरिया, तो 21 into 21 and this will be equal to, on simplifying this equation will get, ये 21 से काटोगे तो 21 दूना बयालीस, इक्कीस पंजे 105, ये 21 से काटोगे तो 21 से करने 21 और कितना बचा बेटा 21, 168 बचा, तो 20 बटे 160 18, 20 बटे 160 एक बटे आठ, ठीक है, हाँ, तो 18 गुणे 25 करोगे, 18 पंजे 90 हासिल 9, 18 दूना 36 और 9 450, तो 450 हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा 450। ठीक है बेटा, ये वाला देखो, ये आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा। बात आ रही है समझ में कि अब प्रियदर्शी क्या नाम था, प्रिंस, प्रिंस प्रियदर्शी। बेटा समझ में आया आपको कि हम लोग क्यों एचसीएफ निकाल रहे हैं, है ना? कमेंट सेक्शन में लिखना एंड ग्रुप में भी मुझे लिख करके बताना अगर समझ में आया है तो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चंस लेते हैं बेटा, एक दो और क्वेश्चन। ये आसान सा क्वेश्चन एक ले लेते हैं बेटा, चलो। उनतालीस एक सौ पचास का कितना प्रतिशत है? व्हाट परसेंटेज इज व्हाट, इसको मैं इंग्लिश में भी लिख, लिख लेता हूं, what percentage, what percent of 150 is 39। कह रहा है बेटा 39 150 का कितना प्रतिशत है। अब देखो, अगर मैं 150 का परसेंटेज पूछना चाह रहा हूं, यानी 150 को नीचे रखूंगा और 39 के बारे में पूछा जा रहा है तो 39 को ऊपर रख दूंगा। 39 150 का कितना प्रतिशत है, तो 39 बाई 150 और इंटू 100 कर देंगे, इंटू 100 कर देंगे, ठीक है। तो 39 150 का कितना परसेंट है, 39 बटे 150 इंटू 100। अब यहां से आसानी से काट लोगे बेटा, 50 तिहाई 150 और 50 दूनी 100, 3 से काटोगे तो 13 तिहाई उनतालीस और 13 दूना यानी कि 26% हमारा आंसर आ जाएगा। बिल्कुल आसान सी बात है, 26% ये वाला ऑप्शन डी, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो। अच्छा बहुत सारे क्वेश्चन, अच्छा चलो एक काम करता हूं, ये वाला ना एक, एक ये मध्यानुपाती वाला क्वेश्चन हमने होमवर्क में दिया था क्या नहीं दिया था, इसको कर लेते हैं। इसका मीन प्रोपोर्शन यानी कि मध्यानुपाती आपको निकालना है। बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हुए होंगे, कल हमने दिया था शायद कि नहीं दिया था। देखो सबसे पहले देखो मीन प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है, मध्यानुपाती। जब भी दो संख्याओं का ए और बी का आपको मध्यानुपाती निकालना है, मीन प्रोपोर्शन निकालना है, तो आप लोग क्या करोगे, अंडर रूट ए बी कर दोगे। क्या करोगे बेटा, अंडर रूट ए बी कर दोगे। अब हमारे पास दो संख्याएं हैं, एक तो ये है और एक तो ये वाली है, तो अंडर रूट हम लोग दोनों संख्याओं का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, यानी कि टू प्लस रूट थ्री और into eight minus root forty eight. चलो ठीक है, इन दोनों का अगर मैं मल्टीप्लिकेशन करूं तो देखो बेटा अंदर ही अंदर ये गुणा हो जाएगा, यहां से दो का मल्टीप्लिकेशन आठ में होगा, सिक्सटीन हो गया, दो का multiplication minus root forty eight में होगा तो minus two root forty eight हो गया, रूट थ्री का मल्टीप्लिकेशन आठ में होगा तो प्लस एट रूट थ्री हो जाएगा, और रूट थ्री का मल्टीप्लिकेशन आपका माइनस रूट फोर्टी एट में होगा तो माइनस रूट थ्री और रूट फोर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अब यहां से देखो, अगर मैं रूट थ्री को कॉमन ले लूं, क्या यहां से ले लेते हैं बेटा रूट थ्री को कॉमन, तो सोलह तीन अड़तालीस। अच्छा यहां देखो और सिंप्लीफाई अगर करें हम लोग तो यहां sixteen minus two into Root sixteen into root three कर सकते हैं। देखो सोलह तिया अड़तालीस, तो root sixteen into root three तो बराबर रूट अड़तालीस हो जाएगा, प्लस आठ root three and minus root three, इसको भी रूट सिक्सटीन इंटू रूट कितना कर लेते हैं, तीन कर लेते हैं, तो root sixteen into root three कर लेते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ये सारी चीजें कटने वाली हैं। देखो कैसे, ध्यान से देखो, इधर देखो, ये हो गया सिक्सटीन है, ये रूट सिक्सटीन की वैल्यू चार हो जाएगी, यहां भी रूट सिक्सटीन की वैल्यू चार हो जाएगी, और root three into root three मिलकर के कितना हो जाएगा बेटा, तीन हो जाएगा। ठीक है, तो चार तिहाई ये बारह हो जाएगा, इस टोटल की वैल्यू हो जाएगी ट्वेल्व। यहां देखो, अगर मैं इसको और सिंप्लीफाई कर दूं तो ये सिक्सटीन माइनस ये चार दूना आठ हो जाएगा, तो एट रूट थ्री हो जाएगा, and plus eight root three इधर दिया हुआ है। ठीक है, एट रूट थ्री इधर दिया हुआ है। इधर ये अगर टोटल मैंने क्या बताया कि बारह हो जाएगी इस टोटल की वैल्यू, तो माइनस ट्वेल्व। देखो ये प्लस का रूट आठ रूट थ्री है और ये माइनस का आठ root three, eight root three minus eight root three, ये दोनों मिलकर के खत्म हो गया जी। ये सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व, तो यानी कि सोलह माइनस बारह इज इक्वल टू बेटा होगा अंडर रूट चार, और जिसकी वैल्यू हो जाएगी दो। बात समझ में आ गई? सिंपल सा सवाल था, हमें ज्यादा कुछ इसमें करना नहीं था, बस ये जो रूट्स है ना उनको अपने को सिंप्लीफाई करना था आसानी से। तो हमारा आंसर हो जाएगा कितना, दो। मध्यानुपाती यानी कि मीन प्रोपोर्शन हो जाएगा ये टू। चलो बेटा आज यहीं तक रहने देते हैं और कुछ और क्वेश्चंस मैं तुमको देता हूं। एक काम करते हैं, ये वाला कर लेते हैं थोड़ा बेटा, ये किसी का सवाल था, मेंटल एबिलिटी का कर लेते हैं। तीन, दो, छह और सात। अच्छा, इसमें अभाज्य संख्याओं का कॉन्सेप्ट लग रहा है हमारा प्राइम नंबर्स का, प्राइम नंबर्स का, यानी कि अभाज्य संख्याएं। आप सभी जानते हो बेटा कि ऐसी संख्या जो स्वयं और एक को छोड़ करके किसी और से विभाजित ना होती हो उसको हम लोग अभाज्य संख्या बोलते हैं। यहां देखो ये दो एक प्राइम नंबर है, तीन एक प्राइम नंबर है, seven is also prime number, but six is not a prime number. छह अपनी एक भाज्य संख्या है, यानी कि this is a composite number. इसका मतलब यह हुआ कि यह सबसे अलग हो गया है ना, ये जो छह है वो कंपोजिट नंबर है, इसलिए सबसे अलग हो गया। अगर मैं यहां देखूं इसमें क्या अलग है बेटा, जरा देखो ध्यान से, इसमें तो देख सकते हो तुम, खुद ही देख सकते हो। इधर देखो, इधर देखो, ये जो चीज है ये ऊपर तक टच नहीं कर रही है, ये भी इसमें दूसरे आकृति में दूसरे फिगर में टच नहीं कर रहा है, इसमें ये जाके टच कर दे रहा, तो ये सबसे अलग हो गया। चार, नौ, बारह और पच्चीस, देखो इसमें दो का स्क्वायर चार है, तीन का स्क्वायर नौ है, पांच का स्क्वायर पच्चीस है, ये किसी का स्क्वायर है क्या? नहीं। इसका मतलब ये हुआ ये पूर्ण पूर्ण स्क्वायर नहीं है, मतलब कंप्लीट स्क्वायर नहीं है, पूर्ण वर्ग नहीं है, तो ये सबसे अलग संख्या हो गई। ठीक है, उसी तरीके से ये वाला देख लो आप, जे एन टी यू, इसमें ए, इसमें देखो वॉवेल्स का कॉन्सेप्ट आ गया बेटा, वॉवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स, कॉन्सोनेंट्स का कॉन्सेप्ट आ गया, यानी कि स्वर और व्यंजन का कॉन्सेप्ट आ गया, स्वर और व्यंजन। हम सभी जानते हैं कि अंग्रेजी वर्णमाला में स्वर होते हैं ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो आप देखो कि इसमें सिर्फ ऑप्शन नंबर डी जो कि यू है, यही सिर्फ स्वर है, स्वर कहने का मतलब वॉवेल है, और बाकी सारे कॉन्सोनेंट है, यानी ये वाला सबसे अलग हो गया, डिफरेंट हो गया, ठीक है। समझ में आ रही चीज? चलो आई थिंक आपको चीजें समझ में आई होंगी। बाकी बेटा मिलेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन उससे पहले कुछ होमवर्क लेते जाओ, कमेंट सेक्शन में लिखना जरूर। आ, ये वाला एक मिनट, ये मुझे कराना चाहिए था। चलो ये होमवर्क ले लो, एक ये और एक ये, दो होमवर्क बेटा। ये, ये होमवर्क तुम लोग लिखना कमेंट सेक्शन में, होमवर्क नंबर वन, स्क्रीनशॉट ले लो, एंड ये वाला है होमवर्क नंबर टू। चलो ये दो होमवर्क हैं आप सभी के लिए कल के लिए, तो इसको करके लाना जरूर से, है ना। ग्रुप में आप इस क्वेश्चन को डिस्कस भी कर सकते हो। बाकी आपसे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बेटा पढ़ते रहो, और कोई भी दिक्कत आती है तो इस नंबर पे कॉल कर लेना कोर्स लेने में अगर कोई दिक्कत आती है, six two six zero three double eight three six one. चलो बेटा बाय बाय फॉर नाउ, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में।